बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel all about maths with Sehar. आज की video class 7 के लिए है, chapter 2 है, rational number and exercise 2c है। क्वेश्चन हम इसका 7 स्टार्ट करते हैं। मल्टीप्लाई करना है हमने। अब जब भी हम rational numbers को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, उसका मेथड और होता है, और अगर हम कोई एक रियल नंबर या होल नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं दो वैल्यूज़ को, तो उसकी जो है ना वो उसका आंसर सिंपल फॉर्म में आता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अब rational number आ गया तो rational numbers को भी मल्टीप्लाई करना आना चाहिए आपको। हम सिंपली क्या करते हैं, इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। आप देखिए लिखा हुआ है four fifteen by multiply four fifteen by three by eight, यानी कि four by fifteen multiply by three by eight होगा। तो सबसे पहले हम इनको ना मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में लिख लेते हैं, क्योंकि हमने इन्हें मल्टीप्लाई ही करना है। Four by fifteen multiply by three by eight, जो इजी वे है सॉल्व करने का, दो फ्रैक्शन को जब मल्टीप्लाई करना होता है तो सिंपल आपने क्या करना है, first fraction and second fraction दोनों को अलग अलग देखना है और ऊपर नीचे जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों वैल्यूज़ को देखना है, क्या एक ही टेबल में वो आ रहे हैं, यानी कि वो दोनों एक ही टेबल के मल्टीपल्स हैं कि नहीं। अगर नहीं आ रहे फिर हम दूसरा एक और स्टेप करेंगे। 4 और 15 एक ही टेबल में नहीं आते, स्किप कर देंगे, छोड़ देंगे इसे। 3 और 8 एक ही टेबल में नहीं आते, इसको भी छोड़ देंगे। अब हम करें तो करें कैसे, मल्टीप्लाई आप कर सकते हैं सिंपली 4 और 3 को, लेकिन जो इजी वे है ना वो कटिंग का वे होता है। तो कटिंग मैंने आपको बताया कि पहले ऊपर नीचे आपने देख लेनी है दोनों फ्रैक्शंस की, फिर आपने ना क्रॉस में देखना है, यानी कि इस साइड पे फर्स्ट आपको फ्रैक्शन नज़र आ रहा है उसका आपने ऊपर वाला देखना है पार्ट, और सेकेंड फ्रैक्शन के नीचे वाले पार्ट को आपने ऑब्जर्व करना है। देखें 4 और 8 एक ही टेबल में आ रहे हैं, यस 4 के टेबल में आते हैं, तो हम सिंपल क्या करेंगे, इसको कट कर देंगे 4 से। 4 वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, यानी कि जिन, जितने टाइम्स पे ये आ रहे हैं ना उस उतने टाइम्स को हम यहाँ लिख देंगे, जैसे कि फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। हमने ये क्रॉस कर लिया, अब दूसरे क्रॉस को भी देखना है, यानी कि फर्स्ट फ्रैक्शन का जो डिनोमिनेटर है उसको ले लेना है और सेकंड फ्रैक्शन का जो ऊपर वाला न्यूमरेटर है उसको देख लेना है। इन दोनों को देखना है कि क्या एक ही टेबल में आ रहे हैं। तो हमने देखा 3 और 15 एक ही टेबल में आते हैं, तो हम कट कर सकते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अगर ऐसे कटिंग ना हो रही हो ना तो आप सिंपल क्या करो, ऊपर वाली वैल्यू को ऊपर वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दो और नीचे वाली को नीचे वाली के साथ, ठीक है। ये आसान तरीका है इसको मल्टीप्लाई करने का। बाकी सारी वैल्यूज मैं लिख देती हूँ यहाँ पे वन बाय फाइव, जो अब स्टैंडर्ड फॉर्म आई है ना वो लिखनी है, वन बाय टू। अब हमें पता है कि अब यहाँ पे फर्दर कटिंग नहीं होती, कहीं भी नहीं होती, तो हम सिंपल इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं। जैसे कि मल्टीप्लिकेशन का मैंने मेथड बता, बताया कि ऊपर वाले को ऊपर वाले के साथ कर दो, नीचे वाले को नीचे वाले के साथ, वन वन ज़ा वन, फाइव टू ज़ा टेन। तो ये जो है ना ये इसकी क्या है मल्टीप्लिकेशन का आंसर। देखें दो rational numbers को मल्टीप्लाई किया तो एक rational number आया।
अच्छा जी, जो हमारे पास सेकंड पार्ट है three by eleven by minus two by nine. अब rational number में ना कंसीडर किए जाते हैं जो इंटीजर्स होते हैं। अब इंटीजर्स क्या होते हैं, वो पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं, ठीक है। ऐसी वैल्यूज़ जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों साइंस आए उनको हम क्या कहते हैं, इंटीजर्स, ठीक है। तो ये एक इंटीजर्स आ गया rational number में। अब सिंपल हम क्या करेंगे, इनको मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिखेंगे क्योंकि हमने मल्टीप्लाई करना है। थ्री इलेवन बाय, इसका मतलब है मल्टीप्लिकेशन किससे करना है, माइनस टू बाय नाइन। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट फ्रैक्शन ऊपर नीचे देख लिया, थ्री और इलेवन एक टेबल में नहीं आता, स्किप कर देंगे, नाइन एंड टू एक टेबल में नहीं आता, स्किप कर देंगे। अब क्रॉस में देख लेते हैं, फर्स्ट क्रॉस कैसा हमारा, यानी कि फर्स्ट फ्रैक्शन का ऊपर वाला हिस्सा और सेकंड फ्रैक्शन का नीचे वाला हिस्सा, ये हो गया क्रॉस, ठीक है। इनको आपने देख लेना है। थ्री और नाइन एक टेबल में आता है, यस, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन। सेकंड क्रॉस को देख लेते हैं, इलेवन एंड टू। अब टू और इलेवन एक टेबल में नहीं आता तो हम क्या करते हैं, इसको एज इट इज़ रहने देते हैं। वन बाई इलेवन जो बाकी चीज़ें बच गई हैं वो लिखेंगे, one by eleven multiply by minus two by three. अब हमारे पास क्या है जी, मल्टीप्लिकेशन कटिंग नहीं हो रही तो हम सिंपल क्या करेंगे, ऊपर वाले वैल्यू को ना ऊपर वाली से कर देंगे मल्टीप्लाई और नीचे वाली को नीचे वाली से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो वन को जब मैंने टू से किया तो टू आ गया और साथ ये जो माइनस का साइन है ना ये एज इट इज़ आ जाएगा। इलेवन को थ्री से किया तो क्या आता है, ऑब्वियसली थर्टी थ्री। तो ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। तो हमारे पास थर्ड जो इसका पार्ट है minus five by seven by fourteen by fifteen. तो हम सबसे पहले इसको क्या करते हैं, मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में लिख लेते हैं क्योंकि हमने इसको फर्दर मल्टीप्लाई ही करना है। बाय की जगह मैं मल्टीप्लाई लिख रही हूँ और फोर्टीन बाय फिफ्टीन। अब हमने देखना है वही ट्रिक जो मैंने आपको फर्स्ट पार्ट से बताई थी, ऊपर नीचे देख लेना है। फ्रैक्शन फाइव और सेवन एक टेबल में नहीं आता, स्किप कर देंगे। फोर्टीन और फिफ्टीन एक ही टेबल में नहीं आता, इसको भी स्किप कर देंगे। अब हम ना करते हैं क्रॉस वैल्यूज़। अब ये देखिए क्रॉस का तो अब आपको पता चल गया होगा ना कि हम क्रॉस में कैसे वैल्यूज़ को कंसीडर करते हैं और कैसे समझते हैं कि क्या एक ही टेबल में आ रहा है कि नहीं। फाइव और फिफ्टीन एक टेबल में आता है, यस, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अब दूसरे क्रॉस को देख लेते हैं, सेवन एंड फोर, ठीक है। तो सेवन और फोर एक ही टेबल में आते हैं, यस, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। ये जो मैंने एरोज लगाया ना, ये आप ना लगाइएगा, ये मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए लगा रही हूँ, ठीक है। आपने ये नहीं लगाने, और अगर आपने लगाने भी है ना तो आप पेंसिल से लगा के उसको बाद में अरेज कर दीजिएगा। अब बाकी हमारे पास जो फॉर्म बची है स्टैंडर्ड वो है minus one by one, centre में multiply by two by three. देखिए अब कटिंग नहीं होती तो हम सिंपल क्या करेंगे, ऊपर वाली वैल्यू को ऊपर वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देंगे और नीचे वाली को नीचे वाले के साथ। माइनस आपका एज इट इज़ रहेगा, वन टू ज़ा टू एंड वन थ्री ज़ा थ्री। तो ये इसका जो है ना सिंपल सा आंसर आ गया।